इस देश के तमाम ट्रक ड्राइवर जो इस देश की अर्थविवस्था का एक हम हिस्सा है और एक कोने को दूसरे कोने से जोडते हैं, एक कोने से दूसरे कोने तक तमाम जरूरत का समान, खाने की वस्तुए अनाज हो गया, फल, सबजी, दूद, दही, त्यादी पहुंचाते हैं, आज को शुब्द है, नाराज है, दुखी है और परिशान थाकार होकर उन्होंने हर्ताल घोशित कर दिये, मीलो लंबी लाइन लगी हुए, ट्रक की अलड़ी सप्लाइ डिस्रप्शन की खबरे आ रही है, तमाम फोटो आ रही है, जहां पर पेट्रोल पंपे, ना पे पाँचेगा, उनके भी दाम बढ़ेंगे, क्योंकि यही में जरिया होता है, ट्रांसपोर्ट का ट्रक, ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि सरकार एक कानून लेकर आई है, हिट और रन कानून, जिसके तहट अगर ट्रक ड्राइवर से अचिज़न्ट हो जाता है, तो उसके उप क्यों बना, और यह पैटर्न है, और इसी से ठकार कर, ट्रक ड्राइवरोंने हरताल घोशित की है, क्योंकि कोई भी ट्रक ड्राइवर घर से निकलते हैं, यह सोच कर तो नहीं निकलता, क्या आग मैं आक्सिदेंट करूँगा, और आक्सिदेंट कही बार किसी दूसरे की गल लोगों को अपने ही पैसा लेने के लिए लाइन में लगा दिया, अर्थववस्था चौपट कर दी, जी एस्टी में भी एड़ी हुआ, गलब सलग जी एस्टी लठेतों की तरह से वेपारियों को प्रतारित करने के लिए लागू कर दिया गया था, काले कानूनों के साथ, किर्शी कानूनों के साथ भी यह हुआ, मू की खानी पड़ी लेकिन साथ सो किसानों की शादत होई, और सवा साल तक किसान अपने हक की मांग करते रहे, खुले आसमान के नीचे बैठ कर, यही हाल अगनी वीरी औरजना का भी है, देख रहे हैं उसका परणाम, और यही हाल लॉकडाउन का भी था, बिना महुलत दिये, आकर बोल दिया सामने से, देश में लॉकडाउन लग जाएगा, हजारों दैनिक मजदूरों को पैरों के च्छालों के साथ चलचलाती धूप में सड़कों पर चलवा दिया था, तो ऐसे कानून क्यों बनते हैं, क्योंकि यह सर कमिटी ना स्टैनिंग कमिटी, एक पाटरन है, जब कानून बनेगा, कोई ना कोई दुखी परिशान होगा, और ऐसे ही कानून बनाए जाते हैं, कि साहब के मर्जी आज आई सवेरे, शाम को कानून बन जाता है, यह तुगलकी फरमानों की सरकार है, यह न्याय संगत कानू की सरकार नहीं है, लेकिन यह जो हिट अंड रन कानून है, इसके चलते ट्रक ड्राइवर परिशान है, वो अर्थवेवस्था का एक एहम विस्सा है, और यहाँ पर समाधान खोजना जरूरी है, सरकार को पूरी तरह से पुनर्विचार करना चाहिए, नहीं तो इसके परड काम बहुत एहम होने वाले हैं.